हाय दोस्तों, मैं हूं आपका फ्रेंड Namish Nigotia Advocate और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Legal Advice for Everyone. दोस्तों, क्या Matrimonial Disputes जिसमें कि divorce case, maintenance case, permanent alimony, custody of child, ये सारे डिस्प्यूट्स आते हैं, इसमें Legal Notice को इशू किया जाना जरूरी है? ये आप लोगों की क्वेरीज होती है। तो दोस्तों, हिंदू मैरिज एक्ट में, एडॉप्शन एंड मेंटेनेंस एक्ट में या 125 सीआरपीसी में कहीं भी नोटिस को देने की रिक्वायरमेंट नहीं है, नोटिस को देना मैंडेटरी नहीं है, आप सीधे ही केस फाइल कर सकते हैं। फिर आप लोगों की क्यूरी आती है कि क्यों जब आप किसी वकील साहब के पास जाते हैं तो वो नोटिस देने के लिए आपको आ, कहते हैं, सजेस्ट करते हैं, एडवाइस देते हैं। तो दोस्तों, इसके बारे में मैं आपको नोटिस के बेनिफिट्स बताऊंगा। इससे पहले आज मैं रिक्वेस्ट करूं कि यदि आपने मेरा वीडियो सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल, तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और यदि आपको मेरे वीडियोस पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए। दोस्तों, Matrimonial डिस्प्यूट में यद्यपि नोटिस देना कहीं लॉ की या स्टैच्यू की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन नोटिस देने के बहुत सारे फायदे हैं। यदि आपका कोई भी Divorce का केस आपको यदि फाइल करना है तो उसमें जो ग्राउंड्स आप लेते हैं, क्रुएलिटी है, डेजर्शन है या एडल्टरी है, तो आप उसका ग्राउंड सेट नोटिस में कर सकते हैं। आप नोटिस से ही अपना केस को सेट कर सकते हैं और केस के सारे ग्राउंड्स को आप अपने नोटिस के जरिए बता सकते हैं कि साम ऑपोजिट पार्टी क्रुएलिटी कर रही है, डेजर्शन कर रही है या एडल्ट्री का ऑफेंस कर रही है। तो एक एडिशनल एविडेंस होगी नोटिस जो आप कोर्ट में अपने केस के साथ लगा पाएंगे। इसके बाद एक और बड़ा इंपॉर्टेंट बात है कि ऐसे नहीं कि आपकी कोई डिस्प्यूट हुआ और आपने डायरेक्ट ही केस फाइल कर दिया। एक सामने वाली ऑपोजिट पार्टी को एक अपॉर्चुनिटी ऑफ हियरिंग आप नोटिस के जरिए दे देंगे। आप उसमें स्पेसिफाई कर देंगे कि यदि आपने इस तरह से नहीं किया तो अब हम कोर्ट केस करेंगे, तो सामने वाली पार्टी अलर्ट हो जाएगी। हो सकता है आपका नोटिस देने से ही आपके Matrimonial डिस्प्यूट खत्म हो जाएं और आपका कोर्ट में लिटिगेशन में पैसा टाइम बचने के अलावा आपका परिवार भी बच जाए। इसके अलावा एक और बड़ा महत्वपूर्ण बात है कि यदि आप कोई परमानेंट एलिमनी की डिमांड करते हैं तो वो भी आप नोटिस के जरिए कर सकते हैं। आप जब डिमांड करेंगे तो ऑपोजिट पार्टी भी हो सकता है आपको वो एलिमनी देने के लिए राजी हो जाए। आपके समाज के लोग, आपके परिवार के लोग इकट्ठे होकर के ये तय करें कि इसको कोर्ट केस में जाने के बजाय हम म्यूचुअली सेटल कर देते हैं। तो जो आपको कॉन्टेस्टेड Divorce Case लड़ना पड़ेगा उसकी बजाय हो सकता है कि आप दोनों ही Divorce बाय म्यूचुअल कंसेंट लेने के लिए सहमत हो जाएं और बहुत सारे केसेस जो दोनों पार्टियां एक दूसरे पर कर देती है वो के, वो केसेस करने से टाइम और पैसा दोनों बच जाए। तो इसलिए भी एक नोटिस बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और ये थर्टीन ए के केसेस को थर्टीन बी में, मतलब Divorce बाय म्यूचुअल कंसेंट लेने में भी सहमति प्रकट करने में सामने वाली ऑपोजिट पार्टी की हेल्प करता है। अब एक बड़ा क्वेश्चन उठता है, क्लाइंट्स मेरे से जनरली क्वेश्चन करते हैं कि क्या पार्टी खुद ही नोटिस जारी कर सकती है या नोटिस वकील वकील साहब के थ्रू ही जारी करवाया जाना जरूरी है। तो दोस्तों, नोटिस में कहीं भी लीगल रिक्वायरमेंट नहीं है कि आप किसी अधिवक्ता के जरिए ही नोटिस जारी करवाएं, लेकिन पार्टीज चूंकि वो कानून की बारीकियां नहीं जानती है, कोर्ट में केस कैसे कंटेस्ट होगा ये नहीं जानती है, इसलिए कुछ गलतियां कर बैठती है। तो बेहतर होगा कि आप किसी अच्छे वकील साहब के जरिए ही नोटिस जारी करवाएं। अब क्या-क्या प्रिकॉशंस पार्टी को या किसी वकील साहब को लेने चाहिए, तो वकील साहब को तो मैं सजेस्ट नहीं करता, पर यदि पार्टी खुद नोटिस जारी करती है तो उनको जो प्रिकॉशंस लेने चाहिए वो ये है कि उनको अपने नोटिस में एंटायर केस, एंटायर ग्राउंड्स, जैसे कि डेजर्शन है, एडल्ट्री है, क्रुएलिटी है, और क्या परमानेंट एलिमनी है, चाइल्ड कस्टडी क्या होगी, ये सारे ग्राउंड्स को सेट करना चाहिए। इसके बाद नोटिस के लास्ट पैरा में रिलीफ स्पेसिफिकली लिखना चाहिए कि आप अपोजिट पार्टी से क्या चाहते हैं। इसके बाद यदि कोई भी केसेस पेंडिंग है तो उनका भी हवाला नोटिस में देना चाहिए, वरना कोर्ट आपसे पूछती है कि जब आपने नोटिस इशू किया तो इन फैक्ट्स को क्यों आपने छुपाया। और नोटिस की एक कॉपी आपके पास ज़रूर रखनी चाहिए, क्योंकि आप जब कोर्ट में केस फाइल करेंगे तो आपको नोटिस की कॉपी पेश करने की ज़रूरत होगी। अब एक फिर क्वेश्चन उठता है कि किस मोड से नोटिस भेजा जाना चाहिए। चूंकि आज डिजिटलाइजेशन का ज़माना है तो लोग कहते हैं क्या हम ईमेल से भेज दें, तो भले ही आप नोटिस ईमेल से भेज दीजिए, लेकिन कोर्ट में प्रूव करने के लिए सबसे बेस्ट एविडेंस होती है आप रजिस्टर्ड एडी पोस्ट से, पोस्टल ऑफिस के जरिए आप नोटिस को जरूर भेजिए और उसकी रिसिप्ट जरूर अपने पास रखिए जो कि आप नोटिस के साथ कोर्ट में पेश करेंगे। अब एक और प्रश्न उठता है कि क्या Matrimonial Disputes में जो नोटिस दिया जाता है उसमें कितना टाइम पीरियड ऑपोजिट पार्टी को दिया जाए। तो जैसा मैंने पहले निवेदन किया कि चूंकि नोटिस स्टैचू की रिक्वायरमेंट नहीं है इसलिए कोई टाइम पीरियड भी प्रिस्क्राइब नहीं है, लेकिन आइडियली यदि हम बात करें तो 15 डेज का टाइम पीरियड किसी भी पार्टी को उस नोटिस का रिस्पॉन्ड करने के लिए एक उचित पीरियड होता है और 15 डेज के बाद भी आप 4-5 दिन केस फाइल करने से पहले 15 डेज के बाद भी आप 4-5-6 दिन वेट करें ताकि नोटिस का एक्नॉलेजमेंट या रिप्लाई आ जाए और उसके बाद ही आप नोटिस के बेसिस पर केस बनवा करके जो नोटिस में ग्राउंड्स लिए गए हैं वो सारे ग्राउंड्स को सेट करते हुए अपने केस की प्लीडिंग्स करें कोर्ट में। अब एक और क्वेश्चन हमेशा मेरे क्लाइंट्स मेरे साथ करते हैं कि साहब हमने तो नोटिस इशू किया था पर ऑपोजिट पार्टी का तो कोई रिप्लाई ही नहीं आया, तो अब हम क्या करें? तो मित्रों, ऑपोजिट पार्टी का को रिप्लाई देना या ना देना ये उसका स्वयं विवेकाधिकार है। बहुत सारी बार डेलिबरेटली वो रिप्लाई नहीं देते हैं, ये सोचते हैं कि यदि जब कोर्ट केस होगा तो देखी जाएगी, या वो अपने अधिवक्ता साहब से भी नहीं मिलते हैं, वो सोचते हैं कि अभी इस नोटिस का कोई महत्व नहीं है। इसलिए आप ऑपोजिट पार्टी नोटिस का रिप्लाई देती है या नहीं देती है, आपका ये कंसर्न नहीं है। आप उस नोटिस की एक कॉपी, उसके साथ में रजिस्टर्ड एडी जो प्राप्त हो जाए वो, और रिसिप्ट लगा करके आप अपना केस को प्लीडिंग करके, केस तैयार करके आप केस पेश कर दीजिए। इस प्रकार से आज के वीडियो में हमने डिस्कस किया कि फैमिली डिस्प्यूट्स में, Matrimonial Disputes में नोटिस देना मैंडेटरी तो नहीं है, लेकिन नोटिस देने के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। और पक्षकार जब तक सारे प्रॉज एंड कॉन्स नहीं जानती हो, खुद Legal Notice ना दे, ऐसी मेरी एडवाइस है। किसी एक्सपर्ट लॉयर से ही Legal Notice दिलवाए, ताकि आपको जब केस कंटेस्ट हो तो ऐसा कोई एडमिशन ना आ जाए जो आपके अगेंस्ट में ही प्रूव हो जाए और कोर्ट उस एडमिशन को आप ही के अगेंस्ट में ऑपोजिट पार्टी यूज करे और आपको फायदा होने के बजाय नुकसान हो जाए। तो या तो आप नोटिस ना दें, और यदि आप नोटिस देते हैं तो किसी एक्सपर्ट की सलाह से ही दें, अन्यथा ये आपका केस को डैमेज भी कर सकता है। आज का वीडियो इतना ही। Thank you friends.